Hello and welcome students. तो आज हम ग्रामर का एक न्यू टॉपिक आपके सामने आपको पढ़ाया जा रहा है, जो एक ही वर्ब्स है, ठीक है। पहले की हमने नोन और प्रनोन दो टॉपिक ग्रामर के ख़त्म कर दिए। आज हम ग्रामर का थर्ड टॉपिक करने जा रहे हैं, जो वर्ब है। तो वर्ब को हिंदी में क्या बोलते हैं? क्रिया बोलते हैं। उर्दू में क्या बोलते हैं? उर्दू में बोलते हैं फहल बोलते हैं, फहल, फे एंड लाम, ठीक है। तो वर्ब क्या होती है, क्रिया क्या होती है? Verb is a word that describe an action and events and state of being. तो टुडे ये क्या बोलता है कि वर्ब एक वह शब्द है जो क्या किसी एक्शन को डिस्क्राइब करता है, किसी इवेंट को डिस्क्राइब या किसी स्टेट, ठीक है, जो स्टेट बताता है हमें, तो उसको हम वर्ब कहते हैं। जैसे he told me an interesting story, ठीक है, उसने मुझे क्या एक मजेदार कहानी बताई। तो ये क्या है, उसमें एक्शन बता रहा है कि क्या कर रहा है वो, इंटरेस्टिंग स्टोरी बताई उसने मुझे। अब ये हमें बता रहा है शी इज ए डॉक्टर, वह क्या है, एक डॉक्टर है। तो ये हमें क्या बता रहा है, ये एक इवेंट बता रहा है। उसी प्रकार जो थर्ड टॉपिक सेंटेंस एग्जाम्पल दिया है वो क्या है, स्टेट ऑफ बीइंग बता रहा है कि the boy is seems tired, ठीक है, ये लड़का हमें थका हुआ दिखता है। तो ये क्या एक स्टेट बता रहा है किस प्रकार से वह थका हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार से वर्ब की डेफिनेशन आप जो ऊपर दिए वैसे बता सकते हो या ये भी हो सकती है, जैसे verb can one word that more than word one word, it comes after the subject, ठीक है। अब जैसे ये बता रहा है इसका रूल्स है, ठीक है, सॉरी ये डेफिनेशन रूल्स है। वर्ब्स क्या होती है, एक वर्ड्स भी हो सकते हैं या एक से ज्यादा वर्ड्स भी आ सकते हैं। एक सेंटेंस में एक भी वर्ब्स आ सकती है या एक से ज्यादा टाइम भी वर्ब्स आ सकती है, ठीक है। कुछ हेल्पिंग वर्ब आ सकती है, एक्सिलरी वर्ब आ सकती है, फाइनाइट वर्ब या इनफाइनाइट वर्ब कुछ भी आ सकती है, लेकिन एक वर्ब भी आ सकती है या एक से ज्यादा वर्ब से आ सकती है। It comes after the subject, लेकिन ये सब्जेक्ट के बाद ही आएगी, ठीक है, पहले नहीं आ सकती है, ये बाद ही आती है। जैसे ही राइट्स ए लेटर, उसने एक पत्र लिखा, तो ही के बाद यानी सब्जेक्ट के बाद क्या वर्ब आ रही है, राइट्स आ रही है। इसी प्रकार he is writing a letter, वह पत्र लिख रहा है। ये अब एक टेंस के अकॉर्डिंग आगे कोई एक प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस है, दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है, ठीक है, अलग अलग प्रकार से बताया है। और थर्ड था it has been writing a letter for an hour, तो ये क्या है, ये हमारे पास प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस दिया है हमें, ठीक है। इसी प्रकार से अलग अलग हम वर्ब्स अकॉर्डिंग टू टेंस के मुताबिक हम यूज करते हैं, ठीक है।
लेकिन ये सब्जेक्ट के बाद ही आएगी। अब उसके बाद हम देखते हैं वर्ब्स की टाइप्स, कितने टाइप्स की वर्ब्स होती है, ठीक है, कितने प्रकार की क्रिया होती है, क्रिया की कितनी प्रकारें होती हैं। तो उसी प्रकार तो वर्ब्स एंड इट्स टाइप्स पढ़ते हैं, ठीक है। तो वर्ब्स और इसकी टाइप्स, क्रिया और इसकी कितनी प्रकार की क्रिया है, ठीक है। जैसे काइंड्स ऑफ वर्ब, वर्ब क्रिया, इसकी फाइनाइट वर्ब आ गई, नॉन फाइनाइट वर्ब आ गई, ठीक है। फाइनाइट वर्ब की further divide into three types, principal verb आ गई, लिंकिंग वर्ब आ गई और एक्सिलरी वर्ब आ गई, ठीक है। अब हम एक एक के बारे में पढ़ेंगे, आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। जैसे प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब आ गई, मॉडल्स एक्सिलरी वर्ब आ गई, इसमें आ गई इन्फिनाइटिव वर्ब, जेरेंड वर्ब और पार्टिसिपल वर्ब आ गई, ठीक है। दोनों की थ्री थ्री टाइप्स आ गए। अब इसको डिटेल एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। अब फाइनाइट वर्ब क्या होती है, ठीक है। ये finite verb is verb that change its forms according to tense of the sentence. The number of number and person of the subject, it is the main verb of sentence or clause, ठीक है। अब ये क्या बताता है हमें कि फाइनाइट वर्ब वो होती है जो according to sentence, according to number, ठीक है, जो चेंज होती है। जब सेंटेंस प्रेजेंट में अलग यूज होगी, पास्ट में अलग और फ्यूचर में अलग वर्ब यूज होती है। जब सिंगुलर के साथ वो अलग यूज होगी, प्लूरल के साथ वह अलग यूज होती है, लेकिन चेंज होती रहती है, तो उसको हम फाइनाइट वर्ब बोलते हैं। उसी प्रकार नॉन फाइनाइट वर्ब कौन सी होती है? वो वर्ब जो is not affected by person, number और subject and the tense of the sentence is called non finite verb. It act as a noun, adjective and adverb. क्या बोल रहा है? नॉन फाइनाइट वर्ब वह वर्ब है जो किसी पर्सन के या किसी नंबर ऑफ सब्जेक्ट से या टेंस ऑफ सेंटेंस से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है उस पर, या नहीं चेंज होती है, कोई चेंजिंग नहीं आती है, तो उसको हम नॉन फाइनाइट वर्ब बोलते हैं। इट एक्ट एज जो हमें नोन का काम करती है, ठीक है, या एडजेक्टिव का काम करती है या एडवर्ब का काम करती है, तो उसको हम नॉन फाइनाइट वर्ब बोलते हैं, ठीक है। जैसे आ गया आई लाइक रीडिंग बुक्स, मैं किताब पढ़ना पसंद करता हूँ, ठीक है। तो अब देखो अकॉर्डिंग टू टेंस के मुताबिक चेंज हो रही है, जहां पे क्या कौन सी यूज हुई है, लाइक का यूज हुआ है, लेकिन जहां पे ही लाइक्स रीडिंग बुक्स वह अब इसमें आई है, इधर ही लाइक्स हो गया और I liked आ गया, अकॉर्डिंग टू टेंस ये चेंज हो रही है। उसी प्रकार जो सेकंड नॉन फाइनाइट वर्ब है, नॉन फाइनाइट वर्ब देखो आप, क्यों? ये दूसरी है जो नॉन फाइनाइट वर्ब है। ये हमेशा रीडिंग रीडिंग तीनों सेंटेंस में सेम वर्ब्स यूज़ हुई है। रीडिंग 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 यानी जो लाइक है हमारे पास ये फाइनाइट वर्ब है और जो रीडिंग है वह हमारे पास नॉन फाइनाइट वर्ब है। तो बस आपने यही याद रखना है, जो according to tense according to subject according to number change हो तो वह हमारे पास फाइनाइट वर्ब होती है। और जो according to tense according to subject या अकॉर्डिंग टू पर्सन कोई भी <clears throat> उस पर अफेक्ट ना पड़े तो वह हमारे पास नॉन फाइनाइट वर्ब होती है। बस ये याद रखना है आपने। उसके बाद हम हम उसके बाद आ गया हमारे पास एक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? एक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब ये क्या होती है? Auxiliary verbs are the verb that are used to place the main verb जो मेन वर्ब की प्लेस पर यूज़ की जाती है, ठीक है? सॉरी प्लेस नहीं that are used to help the main verb help main verb को हेल्प करने के लिए यूज़ की जाती है। और it express meaning according to the tense or mode ठीक है? और ये अपना जो मीनिंग है, अर्थ है, उसको एक्सप्रेस करती है किसके मुताबिक? टेंस या मोड के मुताबिक। अब इसकी कितनी टाइप्स होती हैं? टू होती है। प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब्स और मॉडल्स एक्सिलरी वर्ब होती है, ठीक है? मॉडल एक्सिलरी वर्ब्स क्या होती है? सॉरी ये मॉडल एक्सिलरी वर्ब क्या है? सेकंड फॉर्म हमने बताई है फ़र्स्ट बताएँगे आपको, ये। Modal auxiliary verb that verbs होती है used with main verb और इंडिकेट टू मोड्स और टेंस जो मॉडल्स के तौर पर यूज़ की जाती है, ठीक है? मॉडल्स आप जाते हो can could may might will would shall should must ought need use to ये हमारे पास मॉडल वर्ब्स आ गई, ठीक है? You can jump अब ये मॉडल कैन में यूज़ किया है क्योंकि ये उसकी एबिलिटी को एक्सप्रेस कर रहा है, क्षमता को एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए कैन का यूज़ हुआ है। तुम जंप कर सकती हो, ठीक है? उछल सकते हो तुम तुम उछल सकते हो। उसी प्रकार सेकंड है it may rain today आज बारिश हो सकती है तो ये एक पॉसिबिलिटी बता रहा है, संभावना बता रहा है तो इसलिए ये मॉडल्स है हमारे पास, ठीक है? तो ये मॉडल एक्सिलरी वर्ब क्योंकि ये मॉडल यूज़ हुए, इसलिए मॉडल एक्सिलरी वर्ब का और जो प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब क्या होती है? Primary auxiliary verb sorry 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 primary auxiliary verb हमने एक्सिलरी वर्ब और हेल्पिंग वर्ब आपको बता दिया, ठीक है? नीचे बताया क्या होता है, ठीक है? तो अब हम प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब होता है, क्या होता है वो बताएँगे। इसमें बी आ गया बी में क्या आता है फॉर्म में? बी का होता है is am is are am was were ये बी की फॉर्म होती है। डू की क्या होती है? Do does did होती है। और हैव की क्या होती है? हैज़ हैव और हैड होती है। दे आर प्लेइंग वह खेल रहे हैं। ये हमारे पास क्या प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब्स आ गई। जो जब भी ये वर्ब्स हेल्पिंग वर्ब किसी टेंस में यूज़ हुए हो, आपको प्रयोग हुई दिखें तो आपने ये समझना है कि ये क्या प्राइमरी एक्सिलरी वर्ब्स है हमारे पास, ठीक है? ये याद रखना है आपने। They are playing I have finished my work ठीक है? I have a dog मेरे पास एक कुत्ता है, ठीक है? इसी प्रकार मैं अपना काम समाप्त कर चुका हूँ। They are playing वह खेल रहे हैं। तो ये सभी क्या auxiliary verbs primary auxiliary verbs का यूज़ हुआ है जहाँ पे। उसी प्रकार हम अगर नेक्स्ट टाइप करते हैं इसकी। सॉरी सॉरी थोड़ा। अब जो हम नॉन इनफाइनाइटिव की फ़र्स्ट टाइप करेंगे, जो क्या है? इन इनफाइनाइटिव वर्ब आ गई, ठीक है? और इन्फिनाइटिव वर्ब क्या होती है? Infinitive verb is a verb that act as a non adjective and or an adjective in a sentence. It is the form with, ठीक है? अब ये क्या है? इन्फिनेटिव वर्ब वह क्रिया है जो किसकी फॉर्म में एक्ट करती है? एक नॉन की फॉर्म में, एक एडजेक्टिव की फॉर्म में, या एक एडवर्ब की फॉर्म में एक्ट करती है। उसको हम क्या बोलते हैं? इनफाइनाइटिव वर्ब बोलते हैं। उसकी पहचान क्या होती है? पहचान होती है to plus base form of the verb जिसके साथ भी टू जिस वर्ब के साथ टू वर्ड्स का प्रयोग है तो वह आपके साथ क्या है? फाइनाइट वर्ब है नॉन फाइनाइट वर्ब है सॉरी सॉरी नॉन फाइनाइट की वर्ब की टाइप इनफाइनाइटिव वर्ब है, ठीक है? जैसे to play to eat to write to buy यानी वर्ब के साथ टू का प्रयोग हो टू का यूज़ हो तो वह आपके साथ क्योंकि इनफाइनाइटिव वर्ब होगी। जैसे आई लाइक टू स्विम मुझे तैरना पसंद है। टू वॉक इज़ यूजफुल ठीक है, टहलना फ़ायदेमंद है। तो ये इसकी एग्जाम्पल आ गई। बस आपने यही समझना है इन्फिनाइटिव क्या होता है? To plus base form of the verb use हुई हो तो वह हमारे पास इन्फिनाइटिव वर्ब कहलाती है। तो उसी प्रकार अब हम सेकंड टाइप करते हैं नॉन फाइनाइट वर्ब की। तो नॉन फाइनाइट फाइनाइट वर्ब की फ़र्स्ट टाइप आ गई, जैसे एन इन्फिनाइटिव वर्ब दैट यानी फाइनाइटिव वर्ब आ गई। The finitive verb is that verb act as a noun, an adjective, an adverb in a sentence. It is a form with ये कैसे बनती है? इसकी पहचान क्या होती है? जब भी बेस वर्ब के साथ टू का प्रयोग किया जाता है तो वह हमारे पास नॉन फाइनाइट वर्ब्स बनती है। सॉरी इनफाइनाइटिव वर्ब बनती है। जैसे टू प्ले दिया होगा टू ईट दिया होगा टू राइट दिया होगा टू बाई होगा और एक्स्ट्रा ठीक है, कुछ भी दिया होगा। जैसे I like to swim to walk is useful जैसे मुझे तैरना पसंद है, या टहलना हमारे लिए लाभदायक है। तो ये हमारे पास दो एग्जाम्पल आएगी इसकी और इसकी टाइप सी आ गई है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी प्रकार से समझ आ रहा होगा। कोई बात नहीं आएगा तो। अब इसकी सेकंड टाइप क्या हो गई हमारे पास? क्या आ गई? नॉन फाइनाइट वर्ब की सेकंड टाइप आ गई जेरेंड फॉर्म जेरेंड वर्ब अब जेरेंड वर्ब क्या होती है? जब भी आप देखते हो किसी वर्ब के साथ I N G लगा होता है, लेकिन वह प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस नहीं होता है। जैसे I like swimming अब देखो इसमें is M R लगा नहीं है इसके साथ हेल्पिंग वर्ब तो स्विमिंग लगा है। तो ये क्या है? ये हमारे पास एक मेन वर्ब है और दूसरी जेरेंड वर्ब है। जिन वर्ब के साथ I N G लगा है। लाइक क्या है इसमें मेन वर्ब और स्विमिंग क्या है जेरेंड वर्ब तो जेरेंड वर्ब that word होती है वर्ब होती है फाउंड विद ए वर्ब जो सिर्फ़ वर्ब के साथ बनती है और उसके साथ ऐड हम क्या करते हैं I N G लगाते हैं। और ये एक्ट क्या करती है नोन का काम करती है। जैसे I like swimming तो स्विमिंग क्या एक्ट एक नोन का काम कर रही है। तो इसको हम जेरेंड वर्ब कहते हैं, ठीक है। जैसे प्लेइंग आ गया स्विमिंग आ गया डांसिंग आ गया लर्निंग आ गया। इसी प्रकार सेकंड एग्जांपल है वॉकिंग is good exercise ठीक है। तो वॉकिंग I N G का काम कर रही है। सेकंड I like swimming और I like to swim मतलब इनका मीनिंग सेम है। लेकिन जहाँ पे हमने जेरेंड वर्ब का यूज़ किया और जहाँ पे टू के साथ वर्ब यानी कौन सी? इनफाइनाइटिव वर्ब का यूज़ किया है हमने। तो बस ये डिफरेंट है इसमें। इसी प्रकार इसकी अगली नेक्स्ट टाइप देखते हैं फाइनाइट वर्ब की। तो थर्ड इसकी टाइप आ गई। ठीक है पार्टिसिपल्स ठीक है, हमने तीन बताई थी ना वर्ब की। तो थर्ड टाइप आ गई पार्टिसिपल इसकी। पार्टिसिपल क्या होती है? Words that formed a verb और एक्ट एज ए वर्ब ठीक है। एन एडजेक्टिव एंड एडवर्ब जो एक वर्ब से बनती है, लेकिन वो एक्ट क्या करती है? वर्ब का करती है एडजेक्टिव का करती है और एडवर्ब का करती है। और ये तीन टाइप्स की पार्टिसिपल होती है, ठीक है। एक होता है प्रेजेंट पार्टिसिपल एक होता है थ्री टाइप्स पास्ट पार्टिसिपल और परफेक्ट पार्टिसिपल ठीक है। तो इधर हमने दो को एक्सप्रेस नहीं किया, लेकिन मैं ऐसे बता देता हूँ आपको क्या होता है। तो प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? प्रेजेंट पार्टिसिपल के साथ आपको are playing plus are plus I N G का फॉर्म होगा, ठीक है? I N G form होगी तो वह आपके साथ प्रेजेंट पार्टिसिपल होगा। पास्ट पास्ट पार्टिसिपल में क्या होता है कि वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है और there is for example आ गई there is a broken chair आ गई। तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है तो वह क्या है? पास्ट पार्टिसिपल है। इसी तरह थर्ड आ गया परफेक्ट पार्टिसिपल क्या होगा? इसके साथ having plus third form of verb लगा होगा, ठीक है? Having plus third form of verb he took his food he went to school दूसरा नंबर क्या है? दो सेंटेंस को जोड़ता है लिंकिंग करता है आपस में, ठीक है? He took his food he went to school, वह स्कूल चला गया। हाँ, इस सेंटेंस को अगर एक ही जोड़ना है तो हमें क्या बनाना है? Having taken food he went to school. पहले उसने क्या खाना लिया और देन वह स्कूल गया। तो ये इसमें क्या है, पूरा एक सेंटेंस होना। तो ये आज हमने वर्ब का टॉपिक किया और उसकी टाइप्स की। इसके आगे नेक्स्ट जो हम टॉपिक करेंगे वह वर्ब एग्रीमेंट करेंगे और उसके रूल्स पढ़ेंगे कुछ। तो जी आज वर्ब्स और इसकी टाइप्स की, इसके बाद हम अच्छे अच्छे टॉपिक देंगे, इसलिए आपने ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब सब्सक्राइबर बनाने हैं, ठीक है, अपने फ्रेंड्स को जोड़ना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमके साथ जुड़ सकें। इस वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। ओके, जय हिंद, जय भारत।